सो दोस्तों, एक बार फिर से आप सबका स्वागत है careercouchwithshubhankar पर। दोस्तों, जब सारे करियर्स की बात होती है और हर हफ्ते हम लोग कुछ ना कुछ एक नए करियर को लेके हम लोग आप तक जानकारियां पहुंचाते हैं, तो एक सवाल सबसे कॉमन जो हम तक आज तक आती रही है वो है civil services को लेके। civil services के सपना कौन नहीं देखता? कहा जाता है दीपिका पादुकोण भी जब वो एक्ट्रेस नहीं बनी थी तो उनका जो सपना था वो civil services के लिए था, नहीं बन पाई, एक्ट्रेस बन गई। तो पहला चॉइस लेकिन civil services होता है। तो दोस्तों, आज हमने जिनको स्टूडियो में आमंत्रण किया है वो उन्नीस सौ पचानवे के बैच के आईएएस रहे हैं और फिलहाल वो as a principal secretary for culture, tourism and Dharmarth के हिसाब से यूपी गवर्नमेंट के साथ नियुक्त हैं। तो अगर आईएएस बनने के दिशा में अगर आप कुछ जानकारी चाहते हैं तो मुझे नहीं लगता कि मुकेश मेश्राम जी से अच्छा इस विषय में आपको कोई भी दिशा निर्देशन दे सकता है। तो चलिए बात करते हैं shri Mukesh Meshram जी से। सर, prime tv के स्टूडियो में और careercouch के इस मंच पर आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद, नमस्कार।
सर, सबसे पहले मैं जानना चाहूंगा मुकेश मेश्राम जी का वो शुरुआती जीवन कि शुरू होते ही कहते हैं कि पूत के पांव पालने में छलकने लगते हैं, तो ऐसा कुछ था कि आपके माता-पिता को अंदेशा था कि बच्चा जो है इसमें पहले से ही कुछ दिख रहा है या आगे चल के बहुत कुछ बड़ा करेगा, या आपका भी जो बचपन था वो एक सामान्य बचपन था, अचानक चीजें तब्दीली आई और फिर कुछ कहानी और बढ़ती आई?
बचपन सामान्य तो बिल्कुल नहीं था। कठिन परिस्थितियों और संघर्षों के दरमियान हम लोग आगे बढ़ रहे थे। मध्य प्रदेश के बालाघाट जिले में जहां आज भी चौवन प्रतिशत जंगल हैं, वहां के एक छोटे से वन्य ग्राम में हमारा जन्म हुआ और स्कूल या पढ़ाई से अ, सरोकार इसलिए हुआ क्योंकि वहाँ पर पिताजी हमारे सरकारी प्राइमरी स्कूल में शिक्षक थे।
अच्छा।
तो पढ़ाई प्रारंभ हुई और धीरे-धीरे करके हमने बहुत सारी पुस्तकें पढ़नी चालू की। एक शौक विकसित हो गया कि पुस्तकें कई तरीके की पढ़ते रहना चाहिए, क्योंकि और कोई ज़्यादा वहाँ काम धाम तो होते नहीं थे। लोग खेती-बाड़ी में चले जाते थे, जंगलों के अंदर चले जाते थे। मैं पुस्तक ले आता था कहीं से और अपने जितने भी दोस्त थे उनको बिठा करके सुनाया करता था, कहानियाँ और बहुत सारी चीज़ें। आगे इंजीनियरिंग की पढ़ाई मैंने की, मास्टर ऑफ आर्किटेक्चर किया फिर आईआईटी रुड़की से।
ओके।
फिर मैं पढ़ाना चालू कर दिया, कई जगहों से होते हुए पढ़ाना चालू किया। भोपाल के उसी इंजीनियरिंग कॉलेज से, Maulana Azad college of technology Bhopal में, जहां से मैंने अपना ग्रेजुएशन आर्किटेक्चर में पाँच साल का किया था।
ओके। जी।
पढ़ाते पढ़ाते लोगों ने कहा कि भाई ये civil services एक अच्छी दिशा में कार्य करने के लिए और पूरे समाज को कुछ देने के लिए अगर आपके मन में यह उत्साह है, उमंग है कि हमें कुछ करना चाहिए, तो यह एक अच्छा प्लेटफॉर्म साबित हो सकती है।
जी।
तो साथी जो प्रोफेसर थे वो तैयारी करते थे, सहायक प्रोफेसर जो नए नए लगे थे, तो उन्होंने ही हमें प्रोत्साहित किया, प्रेरित किया और पुस्तकें ला करके दी।
अच्छा। जी। जी। अच्छा।
अन्यथा बचपन में केवल एक बार जब स्कूल में मैं था और वहाँ कलेक्टर और कप्तान उस ज़िले के पुरस्कार देने के लिए वार्षिक समारोह में आए थे, तो उनका जलवा देख करके एक बार इच्छा हुई थी कि भाई ओहदेदार लोग हैं और बड़ी अच्छी गाड़ी में आए हुए हैं, इनके साथ में तुर्रा लगाया हुआ एक अर्दली, क्योंकि ये अंग्रेज़ों से हमने सीख ले रखी है, उसके बिना पहचान नहीं होती है, क्योंकि भीड़ में अगर कोई अधिकारी जा रहा होता है तो आगे पीछे एक या तो गनर, एक गनर और एक जो है तुर्रा वाला तुर्रम खां, ये ज़रूर चलता है।
हम्म। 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 हमें सिविल सर्विस में जाना चाहिए। जी। सही बात है। <laughs> जी, सही बात है, सही बात है। हाँ, हाँ। हाँ, एक होना चाहिए। हाँ। <laughs>
तो खैर उसको देख करके एक बार जिज्ञासा जिज्ञासा हुई।
हाँ, जी। तो प्रभावित हुए थे। हाँ।
बाद में हुआ जब मैं स्कूल से निकलता था, बस में बैठ करके गांव जाता था, तो सामने कलेक्टर का आवास पड़ता था, बहुत बड़ा आवास, पुराने बंगले अंग्रेजों के ज़माने के जो हुआ करते हैं अमूमन, वह देखकर भी प्रभावित होता था।
जी, जी, जी। जी। हाँ, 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 हाँ। जी। जी।
लेकिन फिर बाद में जब इंजीनियरिंग करने लगा तो फिर ये हुआ कि चलिए अब आर्किटेक्चर करेंगे, इंजीनियरिंग करेंगे।
हाँ।
फिर ये जो पढ़ाना चालू किया तो काफ़ी समय बच जाता था।
जी। जी।
तो फिर हमारे साथियों ने कहा कि भाई ये एग्ज़ाम दे करके आप आगे बढ़िए, इसमें कई रास्ते खुलेंगे।
जी। ओके। तो सर, जैसे आपने बताया कि आपकी जो शुरुआती रही, वहाँ पे आपने काफ़ी आपने अपने तरीके से स्ट्रगल किया। आप जिस गांव से आते थे वहाँ पे कोई छोटा सा कस्बे में आपने अपनी पढ़ाई भी शुरुआत की। तो ये जो एक सोच है सर, कई लोगों के मन में है कि जब तक वो अंग्रेजी स्कूल की पढ़ाई ना हो, कॉन्वेंट स्कूल से बच्चे ना निकलें, तब तक वो एक रास्ता नहीं अख्तियार कर सकते, तब तक ये जो आईएएस की जो, जो सपना होता है वो कहीं ना कहीं दूर का सपना होता है, वो एक आध प्रतिशत कहीं निकल आए तो निकल आए। लेकिन ये बात आपने कहीं ना कहीं झुटलाई कि सपना का देखा जाए और उसके तरफ अगर पुरजोर अगर बढ़ा जाए तो उसको हासिल किया जा सकता है। बिल्कुल सही बात है सर। लेकिन आईएएस की तैयारी भाई आप पढ़ा रहे थे, आप ऑलरेडी जब एक जॉब में होते तब एक बार बात आदमी सोचता है कि फिर क्या ट्राई करना है नहीं करना है, वो मानसिक स्थिति अपनी जो थी उसको फिर सुदृढ़ करना कि भाई ऑलरेडी एक कमाई वो छोड़ के पता नहीं हो पाएगा नहीं हो पाएगा, वो चांसेस, या आप श्योर थे?
ऐसा है, इस बात को अब काफ़ी लोगों ने झुठला रख दिया है कि ग्रामीण क्षेत्रों से निकल करके विद्यार्थी या जो अभ्यर्थी हैं, कैंडिडेट्स हैं, वो civil services में नहीं आ सकते। काफ़ी विद्यार्थी या जो कैंडिडेट्स हैं ग्रामीण परिवेश से इसमें आ रहे हैं, पहली चीज़।
जी।
दूसरा ये भी था कि भाई हिंदी माध्यम के विद्यार्थी इसमें नहीं आ सकते, ऐसी सोच भी गलत साबित हो चुकी है। बहुत सारे ऐसे आईएएस में लोग आए हैं जो हिंदी में, जिन्होंने अपना पूरा माध्यम चुना, पढ़ाई हिंदी में की।
जी। जी, जी। जी। जी।
सरकारी स्कूलों के बहुत सारे लोग आ रहे हैं, नवोदय विद्यालयों के अब काफ़ी सारे बच्चे आ रहे हैं ग्रामीण परिवेश से निकल करके।
जी, जी, जी।
तो इस तरीके से केवल ये सोचना कि केवल कॉन्वेंट या बहुत बड़े पब्लिक स्कूल से या बहुत बड़े घरों से आना, ये सब अब कोई मायने नहीं रखता है।
जी।
बल्कि सबसे ज़्यादा ज़रूरी है आपकी कर्मठता, पढ़ाई के प्रति लगन और साथ ही साथ विश्लेषणात्मक आपका तौर तरीका, यानी जो सोच है, एनालिटिकल स्टडी होना चाहिए।
राइट, एनालिटिकल स्टडीज जो होती हैं। जी।
क्योंकि अमूमन यह पाया गया है कि एक ही ढर्रे की सोच या एक तरीके से सोच करके आप अच्छे विचारों की अभिव्यक्ति नहीं कर सकते, सकारात्मक दृष्टिकोण विकसित नहीं कर सकते और साथ ही साथ जो आपको प्रस्तुत करना है, क्योंकि जहां लाखों लोग इसमें अपीयर होते हैं, फिर हजारों उसमें से छांटे जाते हैं, फिर हजारों बैठते हैं जो मुख्य परीक्षा होती है उसमें, तो उस समय उन हजारों में अगर सिलेक्ट होना है तो आपको यूनिक होना पड़ेगा, उस, उस आपकी एक अलग पहचान बननी चाहिए।
जी। बिल्कुल, बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल।
तो वो जो पहचान है वो कैसे निकल करके आई, जो आपने अभिव्यक्त किया होगा।
बिल्कुल सही बात है। जी।
तो इसके तीन चरण होते हैं। एक तो प्रिलिमिनरी होता है जो सी सैट के माध्यम से सिलेक्शन होता है, उसके बाद में मुख्य परीक्षा होती है।
जी। बिल्कुल। हम्म, हम्म।
सी सैट में जो आपके मार्क्स होते हैं वो मार्क्स जुड़ते नहीं हैं, लेकिन जो मुख्य परीक्षा है मेन एग्जामिनेशन वो और इंटरव्यू, ये दोनों मार्क्स बन करके फिर मेरिट बनती है।
जी। जी। मीन्स, हम्म। राइट। जी।
और जो आपका सी सैट है मुख्य रूप से, जिसमें बहुत सारे विषयों को लेकर के अब प्रस्तुत किया जाता है, उसमें आपको culture, art, history, modern India की हिस्ट्री, ज्योग्राफी, साथ ही साथ analytical ability, statistics, science technology, general knowledge.
जी। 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 right, right.
अब जनरल नॉलेज जो है या जनरल स्टडीज़ ऐसा विषय है जो आप को मतलब आसमान के नीचे क्या कुछ हो रहा है इस धरातल पर, वो सा, सामान्य ज्ञान है, जनरल स्टडीज़ है।
हम्म। <laughs> वो आपको पता होना चाहिए। हाँ, सही बात है, सही बात है।
इसके लिए एक तो प्रतिदिन कम से कम एक ऐसा नेशनल स्टेटस का न्यूज़पेपर ज़रूर पढ़ना चाहिए, है ना।
न्यूज़पेपर जरूर पढ़ना चाहिए। जी।
और बहुत सारे ऐसे न्यूज़पेपर हैं, the Hindu, Indian Express, Times of India और कई सारे हैं जो जिसको जैसा अच्छा लगता है।
ji. ji. जी।
ल, आ, लेकिन उसमें से वो ये देखे कि फालतू वाले न्यूज़ पर ज़्यादा कंसंट्रेट न करें।
जी, जी, जी।
जो एडिटोरियल है वो और एडिटोरियल के आसपास का हिस्सा है वो पीछे या जहाँ पर भी स्पोर्ट्स पेज होगा उसके बारे में, जो इकोनॉमी का पेज होता है उसके बारे में, फ्रंट पेज अमूमन जो है नेशनल और इंटरनेशनल जो इवेंट्स होती हैं उसके बारे में होता है, और बाकी बहुत सारे पन्ने तो लोकलाइज्ड होते हैं।
जी। हाँ। उसको हाँ। जी। उसको हाँ। सही बात है, सही बात है।
तो इसके ऊपर दूसरा जो है वीकली फीचर्स बहुत सारे अखबार जो देते हैं, वो जो वीकली एडिशन होता है उस अखबार का, उसमें न केवल साइंस टेक्नोलॉजी पे, आर्ट पे, बल्कि कई तरीके के लिटरेचर और इस सब पे एनालिसिस करते हुए लेख होते हैं।
जी। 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 जी।
वो एसेज अगर सिलेक्टिव होकर के व्यक्ति पढ़ ले तो एक बहुत अच्छा उसका धीरे धीरे जनरल स्टडीज़ इम्प्रूव होते जाती है।
जी। जी। जी, जी।
दूसरा जो कुछ चैनल्स हैं उसमें से कुछ चैनल सिलेक्टिव होकर के जो उसके कौन से प्रोग्राम्स अच्छे उसके काम में आ सकते हैं, चाहे वो हिस्ट्री वाला चैनल है, नेशनल ज्योग्राफिक का चैनल है, साइंस टेक्नोलॉजी से रिलेटेड है, ऐसे।
हम्म। जी। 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 राइट, राइट।
फिर अब आप देखेंगे कि यूट्यूब या इस तरीके के जो चैनल्स हैं उस पर भी उसमें काफ़ी फ़ायदा मिल सकता है।
अब उसकी भी, उसका भी फायदा आप ले सकते हैं, बिल्कुल।
लेकिन सबसे बड़ी बात जो है वो सिलेक्टिव होकर के कहना चाहिए, क्योंकि क्या है, इंफॉर्मेशन की कमी नहीं है।
हम्म। जी, लेकिन आप कितना इंफॉर्मेशन रख सकते हैं
इंफॉर्मेशन नहीं, इंफॉर्मेशन में से क्या नॉलेज निकालेंगे आप, वो चीज़ है।
आपने निकाला गया, बिल्कुल सही बात है,
तो इंफॉर्मेशन से में से नॉलेज निकालना, वो विजडम डेवलप करना, ये आपको एक तरीके से आना चाहिए।
बिल्कुल सही बात है। जी, जी, जी।
जो सीनियर्स हैं, जो ऑलरेडी सिलेक्ट हो चुके हैं या जो तैयारी कर रहे हैं, ऐसे सीनियर्स का गाइडेंस इसमें बहुत आवश्यक हो जाता है।
सही बात है। हाँ। बहुत अनिवार्य है, हाँ, वो बहुत बहुत अच्छे तरीके से गाइड कर पाएंगे।
हाँ, वो बहुत अच्छे तरीके से गाइड कर देते हैं। बहुत सारे कोचिंग इंस्टीट्यूट्स भी आ गए हैं, ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों तरीके से, उनकी सहायता ले सकते हैं यदि किसी को लगता है तो।
जी, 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 जी।
ज़रूरी नहीं, हमने आज तक कोई किसी कोचिंग इंस्टीट्यूट की मदद नहीं ली थी किसी, हाँ, सेल्फ स्टडी की थी आखिरी तक, और उसमें मैंने देखा कि सेल्फ स्टडी से भी कर,
अच्छा, आपने खुद सेल्फ स्टडी किया है। अच्छा, राइट। सर कितने ट्राइज किए? थोड़ा माफ करिएगा मैं थोड़ा व्यक्तिगत जीवन में ज़्यादा घुस रहा हूँ, लेकिन क्या ये कितने अटेम्प्ट्स आपने किए?
हाँ, अटेम्प्ट्स होते हैं इसमें। देखिए, पहला अटेम्प्ट हम करने गए क्योंकि हमारा फॉर्म भरवा दिया गया और ये था कि भाई सब्जेक्ट क्या लेना है, तो सब्जेक्ट में चूंकि अब मैं टेक्नोलॉजी और आर्किटेक्चर का स्टूडेंट था तो मैथ्स, फिजिक्स है, आर्किटेक्चर में थोड़ा वास्ता बहुत जल्दी छूट जाता है, तो ये था कि अब फिर से हम रिवाइव इसको नहीं कर पाएंगे।
जी, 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 जी। जी। जी जी। जी जी।
तो फिर चूंकि मेरी पढ़ने की आदत रही है पहले से, तो फिर मेरे साथियों ने सुझाव दिया कि हिस्ट्री ले लो। तो इंडियन हिस्ट्री मैंने प्रीलिम में ली थी।
राइट। ओके।
और उसके बाद में जब एग्ज़ाम देने के लिए गए तो सवाल देख करके, क्योंकि हिस्ट्री भाई अगर आपकी प्रीलिम है तो बड़ा अच्छी गहन स्टडी होना चाहिए, क्योंकि वो आपका हाँ ऑब्जेक्टिव टाइप है।
जी। हाँ। सही बात है। डेट्स और ये सारी चीजें और एग्जैक्टली एग्जैक्टली।
तो कुछ ऐसे सवाल आ गए जैसे हुआ घसीटी बेगम।
हाँ।
अब हम बहुत देर तक सोचते रहे यार ये ये कहाँ का पर्चा है, या ना कहाँ का एक कहाँ का एक की एग्जाम देने के लिए आ गए हम।
हाँ। <laughs>
हम अकबर, बाबर, हुमायूं, इस, इस तरीके शाहजहाँ, ऐसे तो बहुत सारे सब पढ़े हैं, घसीटी घसीटा तो हमने पढ़ा ही नहीं है।
हाँ। जी जी जी। हाँ।
तो हमने कहा भैया ये घसीटी बेगम हमको नहीं पता। इस तरीके से कापालिक, कारमुक, आ, बहुत जगह के विजयनगरम डायनेस्टी के किसी बंदे का नाम, इतना डेप्थ में वो चले जाते हैं ऑब्जेक्टिव जो पेपर्स थे, तो हम चले आए।
हाँ। ओके। <laughs> जी। हाँ। ओके।
फिर दोस्तों को बताया कि देखो भाई आप लोग हमको इसमें मत झोंको, ये हमारे बस का नहीं है।
हाँ। हाँ हाँ। जी।
कहे कि ऐसा है छः आठ महीना पढ़ करके है ना सब्जेक्ट को आप नहीं जान पाओगे, नया सब्जेक्ट है, अब इस बार अच्छे जम के तैयारी करो।
जी। हाँ। जी।
तो फिर हमने दिल्ली आकर के कुछ नोट्स और बहुत सारी सामग्री जुटाई। जो लोग हिस्ट्री लेकर के क्लियर कर चुके थे एग्ज़ाम, उनकी मदद ली, उनसे हमने कुछ पुस्तकों का सजेशन लिया और उसको खरीद करके फिर हमने नए सिरे से पढ़ाई चालू की।
हाँ। अच्छा। अच्छा।
फिर वो पढ़ाई, हाँ, फिर हमने पढ़ाई फिर ऐसी की कि फिर हमारा प्रीलिम भी क्लियर हो गया।
सेकंड अटेम्प्ट के लिए। हाँ। हाँ।
हमको भरोसा नहीं था कि प्रीलिम क्लियर होगा, प्रीलिम क्लियर हो गया, फिर मेंस क्लियर हो गया, फिर इंटरव्यू क्लियर हो गया।
हाँ। मीन्स
और इन
तो it was on second attempt, got it through.
नहीं, थर्ड अटेम्प्ट में, क्योंकि उसके पहले एक अटेम्प्ट तो हमने जब कॉलेज से नए नए पास हुए थे तब ऐसे ही दे दिए थे, और क्या दिए थे हमको भी नहीं पता है, बस चले गए थे उसमें से।
Third attempt, okay. हाँ, तभी कर दिया था। <laughs> अच्छा। राइट। हाँ, कम से कम मतलब उसका एक्सपीरियंस ले लेंगे।
हाँ हाँ।
तो दोस्तों एक बात मेश्राम जी के जो अभी इतना लंबा उन्होंने कथन जो पूरा इस पर से समझाया आपको, उसमें एक बात समझ में आती है। नंबर एक कि सेलेक्टिव स्टडी ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अखबार लें, न्यूज़ पढ़ें, लेकिन ओपिनियंस ना पढ़ें। आज के दिन में न्यूज़ में ओपिनियंस ज़्यादा बांटे जाते हैं, इंफॉर्मेशंस कम होती हैं। तो आपके अंदर वो विवेक होनी चाहिए, विजडम होनी चाहिए कि आप उसमें से न्यूज़ छांट सकें, उसमें से इंफॉर्मेशन छांट सकें, क्योंकि वो इंफॉर्मेशन इंपॉर्टेंट होने वाला है। इसीलिए उन्होंने दो तीन चीजों को कहा, कवर पेज, दूसरी बात एडिटोरियल्स को भी पढ़ने पर उन्होंने बराबर जोर दिया। एक बात और आपने सुनी होगी कि इन्होंने कहा किताबों से जितनी दोस्ती करोगे, जहां से भी ज्ञान बटोर सकते हो। अब तो साहब यूट्यूब भी आपके पास है, उससे भी आप ज्ञान बटोर सकते हैं। ऐसे कई ठो गाइड गाइडेंस वाली जो क्लासेस हैं वो कुछ एक्स आई भी ले रहे हैं। एक्स एक्स आई एस हैं दिव्यकृति जी, आजकल उनका वीडियो भी बहुत ज़्यादा वायरल हो रहा है, लोग इसको देखते हैं, पसंद करते हैं और उससे काफ़ी अच्छा गाइडेंस ले पा रहे हैं। इस प्रकार के वीडियोस को जरूर देखा जाए। लेकिन एक और बात है, बात यह है जैसे अभी बताया गया, जैसे हिस्ट्री और जनरल स्टडीज, उसकी जो अपनी, कुछ लोग इस बात को सोचते हैं, हमारे पास एक सर एक बहुत अहम एक ये इसको लेके एक क्वेश्चन हमारे पास आया था, एक क्वेरी आई थी स्टूडेंट्स की कि सर ज़्यादातर हिस्ट्री ये बहुत कॉमन चॉइस है इसमें, राइट, स्पेशली मिडिवल ले लेते हैं लोग या इस पर से हमारा एंशिएंट इंडिया ले लेते हैं। इसमें क्या प्रेफरेंस क्या होना चाहिए, किस प्रकार की ये आ, मतलब अगर आपसे कोई पूछे what is going to be easier तो नहीं कहूंगा, लेकिन उसमें उनको ज़्यादा अच्छे तरीके से आसानी से गाइडेंस उपलब्ध हो सके।
हिस्ट्री नहीं, इस समय जो हो गया है मेंस में, उसमें सात पेपर्स आपके होते हैं।
हाँ।
पहले तो ये था कि दो आपको वैकल्पिक विषय लेने होते थे, तो उनके दो दो होते थे, हाँ, तो अब ऑप्शनल, अब जो ऑप्शनल लेने होते हैं वो केवल एक लेना होता है, तो उसके दो पेपर होते हैं।
जी जी, ऑल्टरनेटिव एक, हाँ। जी, right. राइट
अगर आपने हिस्ट्री ली है तो उसके दो पेपर होंगे, एक पूरा Indian history, ancient, medieval, modern, ये सारा मिला करके होगा, और दूसरा वर्ल्ड हिस्ट्री होगा, है ना, तो ये होगा।
right right. वर्ल्ड हिस्ट्री ग्लोबल, हाँ, राइट,
बाकी जो है आपका जनरल स्टडीज़ के चार पेपर आपके हो जाएंगे, क्योंकि वो बढ़ा दिया है, तो ये छः हो गए, और एक पेपर आपका एसे का होगा, है ना, तो एसे का मिला करके सात पेपर हो गए।
हाँ, राइट, जी जी, राइट। सर लैंग्वेज का कितना जोर रहता है इन चीजों पर, भाषा का?
कोई जोर नहीं, भाषा आप भाई देखिए, भाषा में आप कैसे अपने आप को व्यक्त करते हैं उसके ऊपर ज़्यादा निर्भर करता है, बनिस्बत इसके कि आप कौन सी भाषा ले रहे हैं, क्योंकि जिस भाषा में भी आप करेंगे उस भा, भाषा के ज्ञान वाले लोग ही उसको बाँचेंगे, उस पर असेसमेंट देंगे।
राइट, ओके,
तो अगर जैसे मैं कहूँ हिस्ट्री, और हिस्ट्री तैयार करने से एक फ़ायदा ही हो जाता है कि जनरल स्टडीज़ में भी काफ़ी पोर्शन हिस्ट्री का होता है।
जी जी,
उसमें एक तो पोस्ट गांधी है ना, और जिसके लिए गुहा जी की पुस्तक अच्छी मानी जाती है।
राइट, जी जी,
फिर मॉडर्न इंडिया, जो मॉडर्न इंडिया में बिपिन चंद्रा हैं, इन सब की पुस्तकें भी होती है।
राइट राइट,
आपको ज्ञान होना चाहिए पूरे के पूरे जो मॉडर्न हिस्ट्री है उसके बारे में, इसके बारे में स्वतंत्रता संग्राम का इतिहास एक जिसको हम कहते हैं एंशिएंट हिस्ट्री है, उसमें रोमिला थापर हैं, रामशरण शर्मा हैं, है ना।
जी। जी, बिल्कुल बिल्कुल, जी जी जी, जी,
उसके बाद में मेडिवल हिस्ट्री है, उसमें भी बहुत सारे हैं आपके ए एल आशीर्वादी लाल और ये सब चीज़ें हैं, बहुत सारे ऐसे नाम हैं, मतलब आपको काफ़ी मिल जाएगा। बस उसमें एक तो ये देखना चाहिए कि किसी भी हिस्ट्री के साथ में एक चीज़ है कि किसी के साथ में बहना नहीं, क्योंकि हिस्ट्री में हमें तटस्थ रह करके हिस्ट्री पढ़ने की आवश्यकता होती है और एनालिसिस करना होता है, क्योंकि बहुत बार क्या होता है, बहुत सारे लेखक बह जाते हैं अपने किसी विचारधारा के साथ में, तो उससे हमें ज़्यादा मतलब नहीं रखना है।
जी। बिल्कुल सही बात है। हम्म हम्म हम्म।
और दूसरा, हिस्ट्री पढ़ने के साथ ही साथ उसको जब आप आ, सोचते हैं तो आपको तब याद होगी कि जब आप देखें कि वहाँ की जोग्राफिकल कंडीशन कैसी है, क्योंकि जोग्राफिकल कंडीशन के साथों साथ हिस्ट्री काफ़ी मैच करती है, वो साथ में जीती है।
राइट।
जब भाई जैसे हमारे भारत में विंध्या रीजन रहा और जब तक हमारे पास में बहुत अच्छे तरीके नहीं विकसित हुए तो विंध्या के ऊपर से कोई क्रॉस नहीं किया, इसके दाएं से बाएं से ही गए नीचे।
जी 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 जी।
इसी तरीके से हमारे पास में जब भारत में आए तो खैबर पास और उधर से होते हुए ही लोग आए। तो ये बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिसको हम ध्यान में रख सकते हैं। दूसरा, एथिक्स भी अब पढ़ना होता है, इंडियन पॉलिटी पढ़ना होता है, कॉन्स्टिट्यूशन है, कॉन्स्टिट्यूशन का ज्ञान होना जरूरी होता है, डीडी बसु और ऐसे बहुत सारे, स्टेटिस्टिक्स, क्वांटिटेटिव एबिलिटी है ना, दत्त सुंदरम, इनकी पुस्तकें आती है उसको।
जी। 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 राइट।
लेकिन इन सब के अलावा अगर आपको एग्जाम देना है तो उसके पहले कुछ जनरल पुस्तकें पढ़नी चाहिए, बहुत ही जनरल, जो आपका विजन विशद करती है।
हाँ। राइट राइट राइट।
इसमें जैसे मैंने कहा एल्विन टॉफलर की पुस्तक लिखी हुई है, है ना, द फ्यूचर शॉक, उसको एक बार बंदा पढ़ता है तो उसके बहुत सारी चीज़ें उसको पता चलती है फ्यूचरोलॉजी के बारे में।
जी जी जी। राइट राइट। जी। हम्म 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 हम्म
इसी तरीके से ए एल बाशम है, उनने wonder that was India ये बुक लिखी है, उसका अगर नॉलेज लेता है तो उसको बहुत सारी जानकारी होती है।
जी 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 जी। Right right right
ऐसी कई पुस्तकें मिल जाएगी, सब अवेलेबल हैं काफ़ी सारी।
right. हम्म। सर, ये आपने इतना डिटेल्ड और इतना अच्छा अपने बच्चों को गाइडेंस दिया है। आज का एपिसोड दोस्तों, जो लोग वाकई civil services की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए बहुत अहम होने वाला है। सर, एक बात अब जानना चाहूँगा, एक बार ये सारी चीज़ें दे दी, उसके बाद आता है इंटरव्यू लेवल, वो कितना क्रूशियल होता है और उसके लिए जो मतलब सबसे ज़्यादा डर खौफ लोगों में ये रहता है कि आईएएस का interview, it is called one of the toughest one, so इसको कैसे हैंडल करने के लिए आप क्या गाइडेंस देंगे हमारे दर्शकों को?
इंटरव्यू में जाने के पहले एक बात और मैं बता दूं, जब आप लिखते हैं किसी भी सवाल का जब जवाब लिखें तो सबसे पहले टाइम के साथ इसकी प्रैक्टिस बहुत करना चाहिए, कितना टाइम आपको मिलता है, क्योंकि मेरे साथ में यह हो चुका है कि जो मेंस में आ, मुझे समय का ज्ञान नहीं रहा और हिस्ट्री का सवाल आया था, वो 200 शब्दों में लिखना था, और मैं लिखता चला गया धारा प्रवाह, और बारह उसमें सवाल थे, और जो शुरुआत के सवाल थे वो मेरे बड़े मतलब हृदय के करीब से, तो मैं धारा प्रवाह लिखता गया और फिर बाद में पता चला कि दो घंटे में दो घंटे में केवल तीन सवाल मैं कर पाया हूँ।
जी। जी। अच्छा। हाँ। दिल से करीब थे। <laughs> समय कम बचा है। ओहो।
उसके बाद में नौ सवालों के जवाब मैंने एक घंटे में किसी तरीके से खींच खाँच के दिए, है ना।
अच्छा।
तो ये क्या होता है, सबसे पहले प्रैक्टिस कर करके देख लेना चाहिए कि भाई 200 शब्द आप कितने समय में लिख पा रहे हैं और 200 शब्द कितने सेंटेंस में आपके आते हैं।
राइट राइट। हाँ।
एक और बात, सवालों का जब आप जवाब दें तो बहुत ही ब्रीफ, एक उसका पहले इंट्रोडक्टरी पार्ट होना चाहिए कि वह उसको आप जैसे ना इंट्रोड्यूस कर रहे हो, एक जैसे बैक बैकग्राउंड टाइप।
हाँ हाँ। राइट।
उसके बाद में फिर आप उसका जैसे कहते हैं ना एक आपकी क्या, हाँ बॉडी, आपकी क्या स्टडी है, आपका क्या नॉलेज है, उस सब के ऊपर आना चाहिए।
बॉडी। हाँ। जी जी जी।
थर्ड पार्ट में जाना चाहिए एनालिसिस, है ना।
कंक्लूजन। हाँ।
आप उसका थोड़ा एनालिसिस करिए और अपने विचार थोड़ा उसमें डाल दीजिए कि आप क्या चाहते हैं, वो ओरिजिनलिटी होती है आपकी, वो ओरिजिनल विचार होते हैं।
जिस राइट राइट।
और लास्ट में फिर कंक्लूजन पे जाना चाहिए, है ना।
सही बात है। हाँ हाँ अच्छा।
That is fourth point हुआ।
Okay okay. So fourth point के पहले ही आप एक एनालिटिकल वो बना लेते हैं और इसमें राइट राइट।
एनालिसिस जरूर कर लेना चाहिए क्योंकि आपका एनालिसिस होता है। और जहाँ तक इंटरव्यू की बात है, एक तो इंटरव्यू के समय
सर पहले एक चीज मैं दर्शकों को बता दूं, इस जो अभी इन्होंने जो जवाब आपने सुना उसमें दो बातें बहुत मेन हैं। एक, प्लीज अपनी टाइम रैशनिंग कर लीजिए। अगर क्वेश्चन जितने हैं उस हिसाब से आप देख लें कि आपके लिखने की जो क्षमता है वो कितनी है, वो आप खुद जानते हैं। उस हिसाब से हर एक क्वेश्चन को वो जो चार हिस्से में सर ने बताया उस हिसाब से आप उसे बांटें। लेकिन उससे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि आपको इस सीमित समय में आपको उतने क्वेश्चंस खत्म करने हैं। तो इसलिए जब भी आप किसी क्वेश्चन से ज्यादा कनेक्टेड महसूस करें आपको अपना कंट्रोल भी रखना पड़ेगा ताकि आप बाकी क्वेश्चंस के लिए अपना समय बचा सकें। जी सर,
उसके लिए घड़ी या जो भी अवेलेबल है सामने सामने रख लेना चाहिए, थोड़े थोड़े देर में देखते रहना चाहिए।
अपने पास रखें बिल्कुल
और एक और चीज़ करना चाहिए, अगर टफ सवाल है जिसमें आपको लगता है कि यार ये कुछ समझ नहीं आ रहा है, सबसे पहले जितने सरल सरल हों उनको आप पहले जो जो सब्जेक्टिव है सब, सबसे पहले उनको कर लीजिए।
लिख डालिए। हाँ।
और उसके बाद में जब आपके पास में लगे कि हाँ हमको वापस उस पे आना चाहिए तो उस पे आइए।
जी।
क्योंकि क्या होता है ना, अगर आप किसी टफ में पूरे दिमाग को उलझा देंगे तो वो विचलित हो जाएगा, वो परेशान हो जाएगा।
हाँ। हाँ।
फिर क्या है, बहुत सारे ऐसे सवाल जो आप इजीली कर भी सकते हैं।
वो भी आप मन आपका भटक जाता है उसमें।
हाँ, तो इसलिए सबसे पहले सरल से चालू करिए और फिर टफ के ऊपर आइए, अपने आप फिर जैसा एक फ्लो बन जाएगा।
जी।
दिमाग क्या होता है ना, हमारी जो मेमोरी होती है एक बड़ा डिफरेंट एक मैकेनिज्म में काम करती है, और फिर जैसे जैसे वो निकलना चालू होता है फिर धड़ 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 सारी चीज़ें याद है।
जी जी। खुद फ्री होते चले जाते हैं।
क्योंकि कई बार आप देखेंगे, कभी आप सोचेंगे कि यार किसी का मैं नाम भूल गया, उसका नाम क्या था, याद नहीं आ रहा, कि याद नहीं, लेकिन जब उसका नाम याद आता है तो फिर उसका और परिचय फिर सब आपको समझ में आ जाता है।
<laughs> बाकी भूल चुके
तो इसी तरीके से इसके साथ में भी है। और इंटरव्यू के टाइम पे सबसे बड़ी बात यह है, एक तो आपके अंदर आत्मविश्वास होना चाहिए, कॉन्फिडेंस होना चाहिए, वो बहुत ज़रूरी है।
जी, जी। बिल्कुल बिल्कुल।
ठीक है साहब, नहीं मिलेगी तो ये थोड़ी तो कि दुनिया यहीं ख़त्म हो रही है, नहीं सिलेक्शन होगा, और भी देखेंगे, है ना, और भी गम है ज़माने में।
हाँ। राइट। लेकिन घबराहट से भागना चाहिए, नर्वस, हाँ।
तो इस तरीके से घबराहट बिल्कुल नहीं, आत्मविश्वास पूरा होने की ज़रूरत है। और आप जब आते हैं वहाँ पे अंदर जाएं, शालीनता आपको बरकरार रखनी है, ड्रेसिंग सेंस आपका होना चाहिए, क्या ड्रेस्ड अप होना है, तड़कीले भड़कीले बिल्कुल जो है वहाँ पे हीरोगिरी करने तो जा नहीं रहे हैं, एक सॉफ्ट, सॉफ्ट कलर्स पहने बेहतर तरीके से, प्रेजेंटेबल जिसको हम कहते हैं।
<laughs>
और जो सवाल का जवाब या जिस सवाल का जवाब नहीं आता हो, कतई उसमें अपना दिमाग खपाने के अलावा फ्लूक या जिसको कहते हैं ना गप मारने की चेष्टा ना करें, झूठ बोलने के कतई नहीं।
हाँ, हाँ, उसको जबरदस्ती ना बनाए, हाँ, हाँ।
हाँ, बना के नहीं बोलना चाहिए, सामने वाला पकड़ लेगा, क्योंकि वहाँ पे साइकोलॉजिस्ट भी हो सकता है बैठे हों, है ना।
जी, जी, जी।
इसलिए अपनी मतलब वो सब रीड कर लेते हैं। वैसे भी नॉर्मल वे में भी आप किसी को भी पकड़ के बता सकते हैं कि इसके अंदर कितना कॉन्फिडेंस है और क्या ये सही बोल रहा है या सच है।
सही बात है।
और फिर वो जानकार लोग हैं, वो जानते भी हैं। तो इसमें इंटरव्यू में एक तो आपकी हॉबीज़, उसके बारे में अक्सर डिस्कशन किया जाता है, आपका सब्जेक्ट जो आपने भरा हुआ है उस पर डिस्कशन होता है, आपकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन उसके बारे में डिस्कशन होगा, जो वर्तमान संदर्भ में नेशनल और इंटरनेशनल इवेंट है।
सही बात है, सही बात है। जी, जी, जी। जी।
अब जैसे मान लो इस समय हम कह रहे हैं कि यूक्रेन और रूस की एक प्रॉब्लम चल रही है, हो सकता है कोई उसी को पूछ ले, या अगर हम कहते हैं कि
जी। उसमें आपकी ओपिनियन भी मांगी जाती है कि आपकी कैसी ओपिनियन है, क्या लगता है कि कौन, who is right who is wrong, Russia ने सही किया कि यूक्रेन को अपने हथियार डाल देने चाहिए थे, ये सब चीजें सामने सामने आती हैं।
पूछ लेंगे, हाँ वहाँ वहाँ एकदम। बिल्कुल।
बिल्कुल।
एकदम, वहाँ तो वो पूछते हैं। और साथ ही साथ
अच्छा, इन सवालों के सब, जवाब भी सही और गलत के दिशा में वो लोग नहीं देखते, वो ये देखते हैं कि आप जवाब क्या दे रहे हो, आपका कंटेंट क्या है। मेरे ख्याल से।
इंटरव्यू बेसिकली आपका पर्सनैलिटी टेस्ट है, है ना, आपके व्यक्तित्व, लेकिन व्यक्तित्व के साथ में आपका प्रस्तुतिकरण बेहतर हो, साथ ही साथ आपके अंदर कुछ समस्याओं के समाधान करने की क्षमता है या नहीं है।
हाँ, जी, जी। हाँ।
क्योंकि जब आप एडमिनिस्ट्रेशन में आते हैं तो फिर आपको आए दिनों आम जनता की या देश की या बहुत सारे ऐसे विषयों की ज्वलंत मुद्दों से रूबरू होना पड़ता है जो ज़रूरी है।
एग्जैक्टली। जी।
तो आपसे ऐसे कुछ सिचुएशंस पर भी वो डिस्कशन कर सकते हैं कि यदि ऐसी सिचुएशन है तो ऐसे में हम क्या करें, या फिर जो इस समय पॉलिसीज़ हैं क्या वो पॉलिसीज़ सही है गलत है, या अगर कारगर नहीं है तो क्या आप कुछ संशोधन या कुछ सुझाव दे रह सकते हैं, या क्या कुछ नई पॉलिसीज़ एक किसी पर्टिकुलर समस्या को सुलझाने के लिए होना चाहिए, ये सारी चीज़ें भी पूछ सकते हैं।
जी। जी। तो आप कैसे डील करेंगे? हाँ, एग्जैक्टली। राइट, ओके, ओके। सर, अब अंत में आ, जब हम लोग ये careercouch के पोर्शन के हम अंत में आ रहे हैं तो एक सवाल जरूर बनता है। ये सवाल थोड़ा सा तीखा है सर, मैं पहले ही आपसे माफ़ी मांगूंगा, लेकिन पूछना जरूरी है। Now that you selected as an IAS, आप परफॉर्म कर रहे हैं, आप इतने सालों से आप अपने सेवा कंटिन्यूअस आप प्रदेश को देश को देते आ रहे हैं, क्या कहीं ऐसा नहीं लगता कि मैं इसमें अच्छा कर सकता था, लेकिन शायद किसी दबाव में, राजनीतिक दबाव में मैं शायद इस काम को नहीं कर पाया? तो उस समय क्या कुछ रिग्रेट्स बनती हैं कि मैंने तो पढ़ाई अच्छी खासी की, मैं चाहता तो इस चीज़ के लिए हम लोग को बनाया गया था, लेकिन कुछ ऐसे दबाव में शायद आपकी सेवाएं ठीक तरीके से देश तक नहीं पहुंच पा रही है, जो सेवा आप प्रदेश तक पहुंचा सकते हैं वो नहीं कर पा रहे हैं। क्या ये एक फीलिंग कभी ना कभी आपको आई, ऐसा कुछ लगा?
नहीं, मेरे मामले में अलग सा ही रहा है। मुझे जो करना है वो मैं अपने हिसाब से कर लेता हूँ, क्योंकि आ, मैंने ये देखा है कि आप
जी। लेकिन सर राजनीतिक दबाव तो होता है ना, that pressure is always there. आप लोगों के जैसे काम में तो उसमें तो है ही है।
नहीं, ये आपके ऊपर निर्भर करता है, क्योंकि मैंने शुरुआत से ही देखिए, अगर आप शुरुआत में ही अपने कैरियर के स्टार्ट में ही देखिए, राजनीतिक दबाव अलग चीज़ है, राजनीतिक सुझाव अलग चीज़ है।
जी।
कई बार क्या होता है, देखिए, जो जनप्रतिनिधि होते हैं उनके पास में यदि जनता जाती है, अधिकारियों के पास नहीं आती है, तो स्वाभाविक तौर पर वे उसकी बात को आप तक पहुंचा देते हैं।
जी।
हो सकता है वो बंदा सही बोल रहा हो या हो सकता है वो बंदा गलत बोल रहा हो। उनने वो कहेंगे कि साहब ये फलाने फलाने आए हैं और इनका कहना है कि भाई इनके ज़मीन पर जबरिया पड़ोसी कब्जा कर रहा है और वो गलत कर रहा है।
जी।
लेकिन जब हम जांच कराते हैं तो कई बार पाए ये भी पाते हैं कि वो झूठ बोल रहा था, ज़मीन किसी और की है और इसने कब, कब्जा किया हुआ हो, ये भी आ जाता है।
जी। जी। जी।
तो सबसे पहले जो भी कहा जाता है उसको हम लोग ध्यान से सुने।
अच्छा।
और ये मैंने देखा है कि अगर आप उसका सही समाधान करके अवगत कराते हैं और सही समाधान करते हैं तो गाहे बगाहे वो आपको अप्रिशिएट ही करते हैं जितने।
हाँ।
हाँ, अच्छा, दूसरा एक और मैंने देखा है कि जो राजनीतिक दल हैं उनको भी अपनी इमेज का भी ख्याल रहता है।
हाँ, हाँ। राइट।
तो जो इमेज है कि वो सही कर रहे हैं, गलत कर रहे हैं, अन्याय कर रहे हैं, न्याय कर रहे हैं, ये जनता में जाती है, है ना, ये पब्लिक है, वो सब जानती है वाला जो हिसाब है।
जी। जी, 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 जी।
तो इसमें आपको सही करना है, ये दिमाग में रखे रहिए।
जी। जी।
अगर उनको लगेगा कि ये बिल्कुल नहीं सुन रहा है, मेरी मेरी गलत नहीं सुन रहा है, तभी हटाएंगे।
जी।
उनकी सही सुन रहा है उसके लिए किसी को चिंता नहीं है, आप भी सही कर रहे हैं, उनको भी लगता है कि सही हमने कहा और उसने कर दिया।
जी। सही बात है।
लेकिन अगर कहीं पे ये लगे कि वो गलत कह रहे हैं और आप उनकी नहीं सुन रहे हैं, वो ज़्यादा ज़्यादा आपको हटाएंगे, दूसरी जगह ट्रांसफ़र करेंगे, किसी ऐसे विभाग में भेजेंगे जिस विभाग की बहुत ज़्यादा अहमियत जनता में नहीं होती है, उनको लगता है, अधिकारियों को लगता है कि ये विभाग जो है बहुत अहमियत वाला नहीं।
जी।
अहमियत क्या मतलब, ये विभाग अच्छा या बुरा है, ये कैसे हम उसका आकलन करते हैं?
राइट।
एक तो आकलन करते हैं कि साहब उसमें बहुत बड़ा फंड है कि नहीं है, दूसरा आकलन करते हैं कि कितने लोग आपको भाव दे रहे हैं या मिलने के लिए आ रहे हैं, या कितनी जनता करी अरे साहब आप बड़े अच्छे विभाग में है, यही तो आकलन होता है।
जी। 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 जी।
लेकिन अगर आप इसकी चिंता से मुक्त हो जाएं, निष्प्रह भाव से जिस भी विभाग में भेजा जाए, हर विभाग में काम है, मैंने देखा है, है ना।
जी। जी।
और हर विभाग में कुछ काम आप खोज लीजिए, और बिल्कुल भी काम ना हो तो आप तो अच्छा है कि आपके पास में एक स्पेयर टाइम है, कुछ पुस्तकें लिखिए, अनुभव लिखिए, कुछ कविताएं लिखिए, गीत लिखिए।
राइट, राइट, राइट। <laughs> जी, बहुत बहुत शुक्रिया मुकेश जी, आपने इतनी खूबसूरती से अपनी बातों को यहाँ पे रखा और आज हमारे बच्चों ने बहुत कुछ आपसे सीखा होगा, स्पेशली वो जो आईएएस को अपना करियर बनाना चाहते हैं, जिनको लगता है civil services उनको अपनाना चाहिए और उसके लिए वो प्रयासरत हैं। दोस्तों, आज इस एपिसोड के अंत में मैं एक बात जरूर कहूँगा कि सिविल सर्विस के लिए जो लोग तैयारी करते हैं उसके लिए कोचिंग इंस्टीट्यूट वगैरह सब कुछ तो है ही है, लेकिन आज एक बात आप लोगों ने जरूर जरूर सीखी कि देखिए, कोई कोचिंग इंस्टीट्यूट ऐसा नहीं है जो ये कह सके, आप एडवर्टीजमेंट पर मत जाइए, कि जो ये कह सके कि हम आईएएस बनने के लिए आपका जो रास्ता है वो हम आसान कर सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं होता। आप जितना पढ़ेंगे, किताबें पढ़ने पर मुकेश जी ने बहुत ज़्यादा जोर दिया, उन्होंने बताई, कई किताबों के नाम तक बताए। अगर आप इसको ख्याल में रखें और इसके ऊपर उसी तरीके से आप तैयारी करें जैसे कि आप आसानी से, जिसको आपको कंफर्टेबल महसूस होता है और अपने ऊपर बहुत दबाव न लें। अगर आप नहीं प्रयत्न में आ, आ, सफल हो पाते हैं चार पांच बार, इसके भी अपने एक सीमाएं हैं, लेकिन उसके बावजूद इस समय डिप्रेशंस की बहुत ज़्यादा हमारे पास सवालात आ रहे हैं। प्लीज़ मैं बार बार दरख्वास्त करूंगा कि कोई भी चीज़ that is not the end of the road, उसको समाप्त ना करें। प्लीज़ काइंडली आप अन्य कहीं पे भी करियर आप ऑप्शंस देख सकते हैं। So please don't waste your time और प्लीज़ ऐसे आप हमारे एपिसोड्स को फॉलो करते रहें। आज के लिए इतना ही। So don't forget to see careercouchwithshubhankar every Sunday night at 9 PM only on Prime TV.